नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। vacancy न्यूज़ अपडेट लेकर एक बार फिर उपस्थित हूँ और काफ़ी शानदार जानदार vacancy है, एक नाम में ही खुशी झलकती है। बैकग्राउंड पर आप देख रहे होंगे कौन सी vacancy के बारे में बात करने वाला हूँ। vacancy है पावर ग्रिड की, आप इसे शॉर्ट में PGCIL बोल सकते हैं। बड़ी इंपॉर्टेंट शानदार भर्ती है, ITI वाले बच्चों के लिए vacancy है। पूरी डिटेल से बात करेंगे, पद का नाम क्या है, कितनी सीटें हैं, कौन अप्लाई कर सकता है, कैसे अप्लाई करेगा, एग्जाम पैटर्न कैसा है, सिलेबस कैसा रहेगा, एज कितनी है, फीस कितनी है। बड़े सात आठ सवाल आपके होते हैं। रिक्वेस्ट यही रहेगी कि इस वीडियो को पूरा देखना है, एक एक पॉइंट पर चर्चा होगी। सबसे ज़्यादा सवाल आएंगे, अदर स्टेट भर पाएगा कि नहीं, आरक्षण कहाँ का मिलता है, स्टेट का, सेंटर का, इन्हीं सब पर चर्चा होती है वीडियोज़ के अंदर। बस आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखिएगा। आइए शुरू करते हैं। बड़ी शानदार vacancy है, मौका चूक न जाना प्लीज़। अवसर बहुत मिलते हैं, बस अवसर का लाभ आपको कैसे उठाना है ये आप पर डिपेंड करता है। देखो नोटिफिकेशन आज ही का है, बाईस ग्यारह दो हज़ार तेईस की ये vacancy है। पोस्ट का नाम देखो यहाँ पर स्पष्ट दिखाई दे रहा है आपको, शॉर्ट में इसे जेटीटी बोला जाता है, जूनियर टेक्नीशियन ट्रेनी, और वो भी किसके लिए, Electrician वालों के लिए। तो है केवल Electrician वालों के लिए, यानी आप अगर इलेक्ट्रॉनिक्स फिटर या किसी और ट्रेड से हैं तो फिर आपके लिए यहाँ अभी vacancy नहीं आई है, ठीक है ना। और पावर ग्रिड के बारे में आप सभी जानते हैं, ये महारत्न है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का पीएसयू है, यानी public sector undertaking government of India, Bharat सरकार का एक पीएसयू कहलाता है। इनके टर्म कंडीशंस और रूल अलग होते हैं, लेकिन ये सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा गवर्न किए जाते हैं, यानी उनके अधिकार क्षेत्र में होते हैं, उनके नियंत्रण में होते हैं। केंद्र सरकार के सारे नियम इन पर लागू होते हैं। तो बड़ी अपॉर्चुनिटी आपके पास आई है, छोड़ना नहीं है, मौका आपके पास आया है। आइए डिटेल जान लेते हैं एक बार। अच्छा, पहले तो आपको मैं बता दूं vacancy किसके लिए है, तो आपको ना अपने रेजिन से ही अप्लाई करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल इन्होंने ये बोल दिया है, इंटरचेंज नहीं होगा, एक दूसरे से इंटरलिंक नहीं है। जैसे northern region first, northern region second, तो फर्स्ट में कौन आएगा, दिल्ली पूरा फर्स्ट में आएगा, राजस्थान पूरा आएगा, यूपी का कुछ भाग आएगा, HARYANA का कुछ भाग आएगा, उत्तराखंड का कुछ भाग आएगा। यानी यूपी वाले एनआर फर्स्ट में भरेंगे, राजस्थान वाले एनआर फर्स्ट में भरेंगे, दिल्ली वाले एनआर फर्स्ट में भरेंगे। इसी तरह से part of Haryana NR second में भी है, यानी HARYANA वाले बच्चों के लिए अपॉर्चुनिटी रहेगी कि वो अप्लाई कर सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं, तो आप अपने रेजिन के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। जैसे बिहार और झारखंड की मैं बात करूं तो वो ईस्टर्न रेजिन फर्स्ट में आएंगे, वेस्ट बंगाल और सिक्किम कहाँ आ रहे हैं, ईस्टर्न रेजिन सेकंड में आ रहे हैं, ठीक है।
और उत्तराखंड, यूपी का कुछ और पार्ट और एमपी का कुछ और पार्ट जो है वो नॉर्दर्न रीजन थर्ड में आ रहा है। ये पूरी डिटेल आपको मिल जाएगी तो आप देख ही लेंगे। आइए एक बार सीटों की संख्या पर नज़र डाल देते हैं ताकि हमें थोड़ा सा पता हो जाए ना कितनी सीटें आ रही, क्योंकि बहुत सारे बच्चे तो क्या करते हैं कि नंबर ऑफ vacancy सबसे पहले ढूंढते हैं, फिर सोचते हैं कि इतने पदों के लिए भरूं कि ना भरूं। आपको विश्वास दिला दूं मैं, बड़ी शानदार क्वालिफिकेशन रखी है, बहुत ही कम फीस रखी है, मौका हाथ से जाना नहीं देना है। सीट एक हो दो हो सबके लिए अप्लाई करना है। मैंने अभी रिसेंट एग्जांपल दिया था आपको, पटना में दो सीटें थी एम्स की और बच्चों ने फॉर्म अप्लाई किया और वो लगे भी है, तो आपको यहाँ छोड़ना नहीं है मौका। सबसे पहले देखो नॉर्दर्न रीजन फर्स्ट, यानी राजस्थान वाले, यूपी का कुछ हिस्सा और दिल्ली वालों के लिए टोटल पंद्रह सीट है, जिनमें से सात अनरिजर्व कैटेगरी की है, एक ईडब्ल्यूएस की है, ओबीसी नॉन क्रीमीलेयर बोलते हैं एनसीएल को मतलब, चार सीटें हैं, एससी के लिए तीन, एसटी वालों के लिए यहाँ पर सीट नहीं है भाई, उन बच्चों के लिए प्रॉब्लम हो गई। राजस्थान से जो एसटी वाले हैं ना, फिर उनको अनरिजर्व में अप्लाई करना पड़ेगा, ये एक समस्या उन बच्चों को थोड़ी सी देखने को मिल सकती है, उनके लिए थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। नॉर्दर्न रीजन सेकंड में तीस सीटें हैं, सबसे ज़्यादा सीटें हैं नॉर्दर्न रीजन थर्ड में, ठीक है ना, जहां पैंतालीस सीट है, उन्नीस अनरिजर्व की है, एससी वालों के देखो चौदह। यहाँ पर कुछ कंफ्यूज हो रहे होंगे कि एससी की चौदह कैसे है, बैकलॉग इंक्लूडेड होती है, तो इसमें कुछ सीटें जो है वो बैकलॉग की सीटें हैं, इसलिए आपको टोटल दो सौ तीन सीटें हैं यहाँ पर देखो, जिनमें से नवासी अनरिजर्व की है, ठीक है ना। कब से फॉर्म अप्लाई होगा और वो मैं पूरी डिटेल आपको दूंगा। एक बार ये सीटों का क्राइटेरिया आप देख लीजिए, तो सबके क्राइटेरिया आपके सामने आ गए, ठीक है। नॉर्थ ईस्टर्न में जो है चालीस सीटें हैं, अपने अपने रेजिन का रेजिन यहाँ से देखेंगे, आपका क्षेत्र ये रहा और आपके क्षेत्र की सीटें ये रही। आप चाहे तो इनको स्क्रीनशॉट लेकर भी देख सकते हैं, ठीक। और ये फिजिकली हैंडीकैप्ड और वो दिया है। आइए एक नज़र इस पर डालते हैं, ये बड़ी शानदार है। शॉर्ट में संक्षेप में बताया है जॉब किस बारे में है, क्या है, जॉब की सारी डिटेल और क्राइटेरिया दिया है। पोस्ट का नाम आपको मैं बताऊं, JTT electrician, junior technician trainee electrician. क्या रखा जाएगा? ग्रेड नंबर थर्ड में रखा जाएगा। ग्रेड थर्ड पे स्केल सेंटर का बहुत शानदार होता है, लगभग बाईस हज़ार रुपये के आसपास आपकी बेसिक होती है। और अभी देखो लगभग अड़तालीस परसेंट के आसपास डीए है, पचास परसेंट ही मान लो, यानी महंगाई भत्ता ग्यारह हज़ार रुपये वो और जुड़ जाता है। एच आर ए और जितने भी अलाउंसेज है, हाउस रेंट वगैरह जितने भी, तो वो सारे इसमें इंक्लूड होते हैं और वो सब बेनिफिट आपको यहाँ पर मिलेंगे। क्या है, वन ईयर का ट्रेनिंग रहेगा और ट्रेनिंग के दौरान लगभग आपको अट्ठारह हज़ार के आसपास रुपए मिलेंगे। तो एक साल अट्ठारह हज़ार रुपये, ये भी बहुत है। तुलना करेंगे किसी और जॉब में तो शानदार है, इस पे स्केल में भी हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्वालिफिकेशन में बच्चे सबसे ज़्यादा ताका झांकी करते हैं या यूं की वेट रहता है कि यार क्वालिफिकेशन में क्या मांगा है, मैं कहीं बाहर तो नहीं हो जाऊं। कोई बाहर नहीं हो रहा है, सब एलिजिबल हो, सबको भरना है।
आईटीआई मांगा गया है Electrician ट्रेड में। ये देखो बड़ा सिंपल, कुछ भी नहीं लिखा है, रिकॉग्नाइज्ड टेक्निकल बोर्ड और इंस्टीट्यूट, यानी जो भी आपका बोर्ड गवर्नमेंट से अप्रूव्ड हो। एनसीवीटी एससीवीटी कुछ भी नहीं लिखा तो कंफ्यूजन नहीं रखनी है, सब भरेंगे, किसी को भी सोचने की ज़रूरत नहीं है, सारे भरेंगे। एनसीवीटी वाले भी भरो, एससीवीटी वाले भी भरो। हाँ, इन्होंने एक शर्त ज़रूर दी है, वो कह रहे हैं कि अगर आपके पास हायर एजुकेशन है या हायर टेक्निकल क्वालिफिकेशन है, जैसे डिप्लोमा या बीटेक आपने करी है, तो आप अलाउड नहीं है। तो ये बच्चे भी समझदार होते हैं भैया, बीटेक अगर करी है तो वो दिखाएंगे ही क्यों, आईटीआई लेवल पर भरेंगे। और देखो ऐसा सब करते हैं। एज लिमिट की अगर मैं बात करूं तो 12 दिसंबर 2023 के अकॉर्डिंग गणना की जाएगी, जहां 27 वर्ष की एज होनी चाहिए। तो 27 वर्ष कहां से लेकर है मैं आपको बता दूं, 18 से लेकर 27 वर्ष की एज होती है और ये एज हमेशा अनरिजर्व कैटेगरी वाले बच्चों के लिए होती है। अगर आप रिजर्व कैटेगरी से है तो आपको एज पर रिजर्वेशन छूट मिलेगी। जैसे अगर आप ओबीसी से है तो आपको 3 वर्ष की छूट मिलेगी, यानी ओबीसी वाला कोई भी कैंडिडेट 30 साल की एज तक फॉर्म भर पाएगा। इसी तरह से अगर आप एससी एसटी कैटेगरी से है तो आपको 5 वर्ष की छूट है, यानी आप जो है वो 32 वर्ष की एज तक फॉर्म अप्लाई कर सकेंगे। ये कैंडिडेचर एज रहेगी। फॉर्म की फीस पहले ही बता देता हूँ, फिर हम सिलेक्शन क्राइटेरिया पर बात करेंगे ताकि ज़्यादा समय ना लगे। बड़ी सिंपल फीस है, मात्र 200 रुपये है, तो क्यों ना अप्लाई किया जाए। एग्ज़ाम सेंटर्स कहाँ आएंगे? एग्ज़ाम सेंटर भी आपका अपने रीजन में ही आएगा। जैसे राजस्थान वाले हैं जयपुर आएगा, दिल्ली वाले हैं दिल्ली एनसीआर आएगा, यानी आपका मोस्टली जो स्टेट कैपिटल है उन्हीं में आएगा। ये पैकेज के बारे में इन्होंने दोबारा डिटेल दी है तो बता देता हूँ। अट्ठारह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ ट्रेनिंग के दौरान मिलेगा। अगर महंगाई भत्ता पचास परसेंट हो जाएगा तो ये पच्चीस पाँच सौ हो जाएगी, तो महंगाई भत्ता हर छः महीने में बढ़ता है। अभी जो लास्ट वाला बढ़ा है ये जुलाई वाला बढ़ा हुआ है और 48% है, है ना, 48% है। तो जैसे ही जनवरी 2023 में महंगाई भत्ता लागू होगा, दो चार पाँच परसेंट तो बढ़ता ही है, हर बार चार परसेंट बढ़ता है, तो ये बावन हो जाएगा। यानी जब तक आपका एग्ज़ाम होगा और सिलेक्शन होगा तब तक ये पचास परसेंट से क्रॉस होगा, तो आप तो पच्चीस पाँच सौ ही मानो, ठीक है। अब पच्चीस पाँच सौ अगर आपको ये आइडिया दे रहे हैं तो ये स्केल भी आपका ना चेंज हो जाएगा। इक्कीस पाँच सौ जो आपको बेसिक दिखा रहे हैं ये बेसिक आपकी बढ़ जाएगी फिर, ठीक है ना। और लेवल थर्ड में रखेंगे जो आईडीए होता है, इंडस्ट्रियल डियरनेस अलाउंस बोलते हैं आईडीए, ठीक है। बाकी किसी और चीज़ पर अभी फ़िलहाल ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, बॉन्ड आपसे ज़रूर लेंगे कि आप नौकरी नहीं छोड़ सकते तीन साल तक।
अगर तीन साल से पहले आप में से कोई बच्चा नौकरी छोड़ देगा और वो अनरिजर्व कैटेगरी का है, अगर है, है ना, ओबीसी ईडब्ल्यूएस से है, तो उसको सवा लाख रुपए का बॉन्ड देना है। और रिजर्व कैटेगरी में से अगर है तो उनको बासठ हज़ार पाँच सौ रुपये बॉन्ड भरना पड़ सकता है। तो क्यों छोड़ेगा कोई, स्थायी है। ज़्यादातर बच्चे सवाल पूछते हैं, पूरी तरह से सरकारी नौकरी है, आप तो बेझिझक लग जाओ, इसमें कोई नहीं निकालेगा साठ वर्ष की एज तक। दूसरा सवाल पूछा जाता है, प्राइवेट तो नहीं है, कॉन्ट्रैक्ट तो नहीं है, तो कोई प्राइवेट नहीं है, कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, रेगुलर बेस पे vacancy है। तो आप एक बार सिलेक्शन ले लो, फिर आपको ये इंक्रीमेंट भी मिलते रहेंगे, हर साल सैलरी बढ़ेगी, हर साल महंगाई भत्ता बढ़ेगा, साल में तीन बार सैलरी बढ़ती है, ध्यान रखना। तो क्यों मौका गंवा रहे हो ऐसा, ठीक है। एज छूट पर मैं बात कर ही चुका हूँ। अब आ जाइए, हम चलते हैं सीधा ही सिलेक्शन प्रोसेस पर, एग्जाम पैटर्न को लेकर क्या रहने वाला है। बड़ा ही शानदार सिलेक्शन प्रोसेस है। सबसे पहले सीबीटी एग्जाम होगा और उसके बाद में ट्रेड टेस्ट होगा, ये ध्यान रखना। आईटीआई वाले हैं ना, आईटीआई वालों को ट्रेड टेस्ट के बिना तो एंट्री आजकल है ही नहीं, यूँ समझ लो, ठीक है। ट्रेड टेस्ट में बाद में बात करेंगे, पहले हम बात करते हैं कि आपका जो रिटन एग्जाम होगा ना, इसमें क्या रहने वाला है। बड़ा ही सिंपल रिटन एग्जाम होगा, दो घंटे का पेपर होगा। टाइम कितना मिलेगा गुरुजी? 120 मिनट। क्या क्या रहेगा देखो, 120 क्वेश्चन तो आएंगे टेक्निकल के, यानी जो आपकी आईटीआई की ट्रेड से रिलेटेड है, तो डोमिनेटिंग यही हो गया। 50 क्वेश्चन आपके आएंगे एप्टीट्यूड टेस्ट। एप्टीट्यूड टेस्ट का मतलब होता है इसमें रीजनिंग, मैथ, जनरल अवेयरनेस, यही तीन जो मैं बार बार बोलता आया हूँ, हर दिन बोलता आया हूँ, हर vacancy में बोलता आया हूँ कि तैयारी करनी है तो यही पढ़ो, तैयारी करनी है तो यही पढ़ो, बार बार यही आ रहा है, हर बार यही आएगा। एक नंबर की यहाँ पर मार्किंग रहेगी और वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग रहेगी, ये ज़रूर ध्यान रख लिया करो। नेगेटिव मार्किंग को इग्नोर नहीं करना है। आप ज़्यादा करने के चक्कर में जो नंबर बन रहे होते हैं उसको और कटवा लेते हैं। अभी कल BARC का एग्जाम है, उसमें भी नेगेटिव मार्किंग है दोनों में, pre और एडवांस में, उसको भी ध्यान रखिएगा। तो टेक्निकल के आएंगे 120 क्वेश्चन पार्ट फर्स्ट में और पार्ट सेकंड में 50 क्वेश्चन आएंगे नॉन टेक के, एक नंबर का एक रहेगा, यानी 170 नंबर का पेपर होगा। अब समस्या क्या हो गई? समस्या ये हो गई कि 170 क्वेश्चन है और उसको हल करने के लिए 120 मिनट का ही समय मिला है। तो अगर इसको आप कंपैरिजन में लेकर जाएंगे तो शायद 45 सेकंड के आसपास आपको समय मिलेगा एक क्वेश्चन को हल करने के लिए, जो कि आई थिंक वेरी टफ, बहुत ज़्यादा हार्ड होने वाला है। लेकिन उसके लिए आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, प्रैक्टिस कंटिन्यूटी आपको बनाए के रखनी पड़ेगी। Electrician ट्रेड का सिलेबस रहेगा। एप्टीट्यूड जो है उसमें देखो जनरल English आएगी, बहुत शानदार तरीके से हम लगातार आपको इसकी Test Series देते आए हैं। इसी तरह के Test Series अभी भी अवेलेबल है, पूरी तरह से अपडेटेड है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, ऐप डाउनलोड जरूर करना, नहीं किया तो। रीजनिंग आएगा, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड आएगा। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड मैथ को बोलते हैं, ठीक है ना, इसे मैथ बोलेंगे। ये रीजनिंग हो गया, जिसे आप तर्क क्षमता, मानसिक बुद्धिमत्ता बोल दो, जनरल अवेयरनेस, सामान्य जागरूकता, अपनी भाषा में आप चाहे तो जीके बोल दो, एक ही बात है, जनरल नॉलेज। अभी करंट सिनेरियो में क्या चल रहा है, पहले क्या हुआ करता था, देश में क्या हुआ था, कहीं से भी आ जाता है, ठीक है। हालांकि मिनिमम क्वालिफिकेशन ज़रूर रखिए, चालीस परसेंट नंबर लाने, तीस परसेंट नंबर लाने, वो कोई बात नहीं। और एक अनुपात तीन में ट्रेड टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, वो कोई बात नहीं, बात की बातें हैं। और ट्रेड टेस्ट आपको केवल क्वालिफाई करना होता है ना। एग्ज़ाम सेंटर कहाँ रहेगा देख लो, जैसे एन आर फर्स्ट है तो दिल्ली, जयपुर, देहरादून, यही तो आए थे इन सब के लिए, है ना। और एन आर थर्ड वालों के लिए होगा लखनऊ, वाराणसी, आगरा। तो ये पूरी तरह से यूपी वालों के लिए। मैं तो कहूँगा यूपी वाले बच्चे यहीं भरना, क्योंकि नॉर्थर्न रीजन थर्ड में सीटें भी सबसे ज़्यादा ही थी, ठीक है। और शायद कोई बात करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, कैसे अप्लाई करना है ये आपको मिल जाएगा। अच्छा, पहले तो ये बता दूं, और कोई भी सवाल अगर रह गया हो ना आपके मन में, तो आप ये पूरी PDF पढ़ना। PDF कहाँ से मिलेगी? डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है हमारे टेलीग्राम का, ये PDF आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगी, वहाँ से इसे डाउनलोड कर लेना। जो डेट क्राइटेरिया है वो क्या है, तो बाईस दिसंबर दो हज़ार तेईस यानी आज शाम पाँच बजे से इसके फॉर्म अप्लाई होने स्टार्ट हो चुके हैं, तो आप इसे अप्लाई कर दीजिए। बारह दिसंबर दो हज़ार तेईस लास्ट डेट है, तो बारह दिसंबर का तो क्यों वेट करना, पहले ही अप्लाई कीजिए समय निकाल कर, ठीक है। और रिटन टेस्ट के लिए इन्होंने टेंटेटिव डेट दी है कि हम जो रिटन एग्ज़ाम है वो आपका जनवरी दो हज़ार चौबीस के अंदर ही ले लेंगे, यानी एक महीने बाद में। तो कई बार ऐसे हो सकता है, जैसे अभी सी पी पी आर आई का vacancy आया था ना, अक्टूबर लास्ट में फॉर्म भरवाए थे, दो दिसंबर को उसका पेपर हो रहा है, तो ऐसे कई बार हो भी सकता है। यही अपडेट था। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, लाइक किए बिना मत जाइए, प्लीज़ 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 लाइक किए बिना नहीं जाना यार, दबाइए और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए अगर पहली बार जुड़े हैं तो। कोई और अपडेट चाहिए तो पूरा PDF पढ़िएगा, वीडियो अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुंचाइए। बहुत बहुत धन्यवाद।